Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज candle wax reading लेकर आई हूँ। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं और उस रिलेशनशिप में कोई थर्ड पर्सन आपके रिलेशनशिप को तबाह कर रहा है, कोई थर्ड पर्सन आपके रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस शो कर रहा है, तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज की रीडिंग का टॉपिक है कि ये थर्ड पार्टी आपके रिश्ते से कब जाएगी। आज की जो ये रीडिंग है ये एक जनरलाइज रीडिंग है। बहुत सारी एनर्जीज निकल कर आएंगी, जो भी एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट होंगी आप उन्हीं एनर्जीज को पिक कीजिएगा, बाकी एनर्जीज आप दूसरों के लिए रहने दीजिएगा। आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, डिवोर्स्ड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं या फिर किसी कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप में हैं, आज की रीडिंग डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट होगी। आज की रीडिंग में मैं किसी भी पर्टिकुलर ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूंगी क्योंकि ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। सो, आज की रीडिंग को सिर्फ हम कैंडल वैक्स से चेक नहीं करेंगे, बल्कि आज की रीडिंग को हम टैरो से भी एक बार रिकन्फर्म जरूर करेंगे ताकि एनर्जीज को लेकर आपको क्लैरिटी मिल सके। सो, जब तक मैं कैंडल को लिट करती हूँ आप अपने पार्टनर के नाम के ऊपर फोकस कीजिए और मैं आपको बताऊंगी कि ये थर्ड पार्टी आपके रिश्ते से कब जाएगी। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि ये थर्ड पार्टी आपके रिश्ते से कब जाएगी। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि ये थर्ड पार्टी आपके रिश्ते से कब जाएगी। अगर इस थर्ड पार्टी की एलिमिनेशन की आप बात करें तो उससे पहले आपके पार्टनर की इंटेंशंस आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। क्या आपके पार्टनर चाहते हैं कि ये थर्ड पार्टी एलिमिनेट हो या आपके पार्टनर आपके पास आना चाहते हैं कि नहीं, ये चीज़ जाननी बेहद ज़रूरी है। पहले उस चीज़ को चेक करेंगे। देखिए, आपके पार्टनर की एनर्जीज की अगर मैं बात करूं तो आपके पार्टनर आप दोनों के बीच में एक शांति स्थापित करना चाहते हैं। जो भी आप दोनों के बीच का कॉन्फ्लिक्ट है उसे आपके पार्टनर रिजॉल्व करना चाहते हैं और आपके पार्टनर को ना अब आपकी तरफ एक अलग सी अट्रैक्शन महसूस हो रही है। आप कहेंगे मैम ये प्यार नहीं है, ये तो सिर्फ अट्रैक्शन है। नहीं, ये अट्रैक्शन आपकी पर्सनालिटी की अट्रैक्शन है। आपके पार्टनर ने कभी आपको इस रूप में देखा नहीं था जिस रूप में अब आप आ गए हैं। आप प्रैक्टिकल हो गए हैं, आप इंडिपेंडेंट हो गए हैं, आपने अपने पेन को अपनी स्ट्रेंथ बनाया है। ये सारी चीजें आपके पार्टनर को आपकी तरफ आकर्षित कर रही हैं।
आपके पार्टनर ना आपकी बातें सुनना चाहते हैं। जो आप अपने पार्टनर को तब समझाने की कोशिश कर रहे थे ना, जब उन्होंने ये डिसीजन बनाया आपसे दूर जाने का, या वो कुछ भी डिसीजन अपनी लाइफ में बना रहे थे, तब जो चीज़ें आप अपने पार्टनर को बताने की कोशिश कर रहे थे वो चीज़ें आपके पार्टनर आपके मुंह से सुनना चाहते हैं, लेकिन आपके पार्टनर अभी आपके साथ कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश नहीं करना चाहते। अब ये दोनों चीज़ें बहुत कंट्रोवर्शियल हैं। आपके पार्टनर की बातें सुनना चाहते हैं लेकिन आपसे कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें ये बात पता है कि आपकी बातें सुन तो लेंगे लेकिन उन बातों पर अमल नहीं कर पाएंगे और फिर आप अपने पार्टनर को गलत समझेंगे और आपके पार्टनर की इमेज आपके सामने और ज़्यादा खराब हो जाएगी। ठीक है, तो आपके पार्टनर की इंटेंशन यहाँ पर ये भी नज़र आ रही है कि आपके पार्टनर कंप्लीट स्ट्रेंथ गैदर करके इस रिलेशनशिप में खुद को आपके सामने साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। आपके पार्टनर उस चीज़ में बार-बार नाकामयाब होते हैं, लेकिन आपके पार्टनर ने अभी तक इस सिचुएशन के सामने घुटने नहीं टेके। आपके पार्टनर को कुछ-कुछ चीज़ों में अवेकनिंग भी हुई है, टाइम टाइम पर अवेकनिंग हुई है, लेकिन आपके पार्टनर उस अवेकनिंग की एनर्जीज में थोड़ा टाइम ही रह पाते हैं, उसके बाद आपके पार्टनर दोबारा से अनअवेकन्ड एनर्जीज में चले जाते हैं। आपके पार्टनर अपने आप को आपके सामने एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। तो इस थर्ड पार्टी का क्या रोल है इस सारी चीज में? ये थर्ड पार्टी जाएगी कब? देखिए, सबसे पहली चीज है कि आपके पार्टनर के थॉट प्रोसेस में एक बहुत बड़ा परिवर्तन आया है। अगर आप इस चीज को समझ पाएं तो बारीकी से समझने की कोशिश कीजिएगा। पहले आपके पार्टनर अपनी विजडम के सहारे अपनी लाइफ के हर बड़े फैसले को बहुत आसानी से ले लेते थे। अब इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर को लेकर उनकी अपनी परसेप्शन चेंज कर दी है। मतलब आपके पार्टनर को इस थर्ड पार्टी ने बहुत ही ज़्यादा सेल्फ डाउट की एनर्जीज में डाल दिया है, जिसकी वजह से आपके पार्टनर का जो कॉन्फिडेंस है वो कम्प्लीटली शैटर हो गया है। आपके पार्टनर आज के टाइम पर बिल्कुल भी कॉन्फिडेंट नहीं है कि उन्हें अपनी लाइफ में करना क्या है। ठीक है, आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि पास्ट में जो कुछ भी हुआ उसे आपके पार्टनर रोक सकते थे और आपके पार्टनर ने नहीं रोका, जिसकी वजह से आपके पार्टनर का कर्मा क्रिएट हो गया और आज अपने कर्मों का फल उन्हें मिल रहा है। आपके पार्टनर पेन की एनर्जीज में है। दूसरा, इस थर्ड पार्टी ने ना आप दोनों के रिलेशनशिप की ग्रोथ को रोका है। ठीक है, आप दोनों का रिलेशनशिप कहीं डेवलप ना हो जाए, क्योंकि आपके पार्टनर के अंदर आपको लेकर प्यार है, आप अपने पार्टनर से प्यार करते हैं, और अगर ये थर्ड पार्टी थोड़ी सी भी लीनियंट हो गई तो आपके पार्टनर तो आपके पास वापस चले जाएंगे और इस थर्ड पार्टी का जो एजेंडा है वो सॉल्व ही नहीं होगा।
ठीक है, वो पूरा ही नहीं होगा। तो इस वजह से इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर के साथ आपके रिलेशनशिप की ग्रोथ को रोका है। ये थर्ड पार्टी ये मानती है कि आपके पार्टनर को ये थर्ड पार्टी डिजर्व करती है, आप अपने पार्टनर को डिजर्व ही नहीं करते। अब ये तो आपको सोचना पड़ेगा कि आप अपने पार्टनर को डिजर्व करते हैं कि नहीं करते हैं, क्योंकि ये थर्ड पार्टी हर तरीके से आपके पार्टनर को आपसे डिटैच करने की कोशिश हमेशा से करती आई है और कर रही है। ठीक है, ये थर्ड पार्टी अपने आप को वर्थ it मानती है कि आपके पार्टनर आपको छोड़कर इस थर्ड पार्टी के साथ रहें। ठीक है, ये थर्ड पार्टी आपको डिजर्विंग ही नहीं मानती है, मतलब आपका रिश्ता ना ये थर्ड पार्टी आपसे कहीं ना कहीं छीन रही है। ठीक है, और आपके पार्टनर को इस थर्ड पार्टी ने बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन की एनर्जीज में डाला हुआ है। कैसे कंफ्यूजन क्रिएट हुई है? आपके पार्टनर जब भी एक्शन लेने की कोशिश करते हैं वो कोई ना कोई डिस्कशन इस थर्ड पार्टी के साथ कर लेते हैं, ये थर्ड पार्टी एक्शन लेती है, जिसकी वजह से आपके पार्टनर अपने एक्शंस में असफल हो जाते हैं। ठीक है, और फिर आपके पार्टनर को ये महसूस होता है कि शायद अब ईश्वर ही नहीं चाहते हैं कि आप दोनों का मिलन हो। तो आपके पार्टनर इस चीज को अपनी डेस्टिनी मानना शुरू कर चुके हैं कि शायद अब आप दोनों कभी एक नहीं हो पाएंगे, और इस चीज से आपके पार्टनर को तकलीफ बहुत ज्यादा होती है। जितना आपको सुनने में पेनफुल लग रहा है ना, आपके पार्टनर इस एनर्जी को जी रहे हैं। और ये सारी कंफ्यूजन किसने फैलाई है? इस थर्ड पार्टी ने फैलाई। ठीक है, आप अपने इस रिलेशनशिप में चमत्कार का इंतजार कर रहे हैं कि चमत्कार होगा, आपके पार्टनर को जागृति होगी, क्योंकि आपका प्यार सच्चा है, आपके प्यार में इतनी ताकत है कि आपके पार्टनर आपके प्यार को समझेंगे। बट आप दोनों के हाथ से टाइम छूटता चला जा रहा है और ये थर्ड पार्टी ने ये साइकिल बहुत पहले से शुरू किया था, लेकिन आप इस साइकिल को समझ नहीं पाए। आपका अपना परसेप्शन है चीज़ों को लेकर, लेकिन जब हम डिफेंसिव मोड में होते हैं ना, किसी को डिफेंड कर रहे हैं हम, अपने आप को डिफेंड कर रहे हैं हम, तो हमें सामने वाले की चाल को भी समझने की ज़रूरत होती है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सामने वाले के लेवल पर गिरने की ज़रूरत है, लेकिन पॉजिटिविटी से नेगेटिविटी को खत्म किया जा सकता है, लेकिन सही टाइम पर सही एक्शन लेना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। ठीक है, आपके इस रिलेशनशिप में ये जो थर्ड पार्टी है आप दोनों को कहीं ना कहीं डोमिनेट कर रही है, आप दोनों की एनर्जीज को कहीं ना कहीं डोमिनेट कर रही है। तो ये थर्ड पार्टी आज के टाइम पर सेलिब्रेशन की एनर्जीज में है। इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर का विश्वास जीता हुआ है। आप अगर अपने पार्टनर को इस थर्ड पार्टी के अगेंस्ट कुछ भी कहने की कोशिश कर रहे हैं, आपके पार्टनर आपकी बात को नहीं सुनेंगे, आपके पार्टनर आपसे नाराज हो जाएंगे, आपके पार्टनर आपको ब्लॉक कर देंगे, लेकिन इस थर्ड पार्टी को ब्लॉक नहीं करेंगे। पहला तो इस थर्ड पार्टी ने अपना इंप्रेशन आपके पार्टनर के ऊपर इस तरह से बनाया है कि ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के कुछ भी नहीं लगती थी और फिर भी इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर के हित के बारे में सोचा, तो आपके पार्टनर थोड़ा सा इस तरह से कंसिडरेट है। दूसरा, आपके पार्टनर के जो एनर्जी चेंजेस हैं उसकी वजह से वो इस थर्ड पार्टी की तरफ को इंक्लाइंड है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को रिकवर नहीं करना चाहते। आपके पार्टनर की हमेशा से ये चाहत रही है कि इस रिलेशनशिप में जो कुछ भी उनसे गलत हुआ है वो उस चीज़ को रिवर्स करे और आपके सामने अपने प्यार को साबित करे। और ये बात इस थर्ड पार्टी को भी पता है। जैसे ही आपके पार्टनर को कोई सॉल्यूशन मिलना शुरू होता है, ये थर्ड पार्टी उस चीज़ में कोई ना कोई ब्लॉकेज लगा देती है और खुद अपने कंफर्ट जोन में रहते हैं। आपके पार्टनर जाने अनजाने में इस थर्ड पार्टी की हर डिजायर को पूरा करते चले जा रहे हैं, ठीक है। ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर का वो कंधा बनी है जिस पर आपके पार्टनर सिर रखकर रोए हैं, ठीक है। आपके पार्टनर के लोएस्ट टाइम्स में इस थर्ड पार्टी ने अपने आप को आपके पार्टनर के सामने साबित किया है। तो आपके पार्टनर कैसे इस थर्ड पार्टी पर विश्वास नहीं करेंगे, आप ये चीज बताइए, ठीक है। आपको ऐसा लगता है कि आपके साथ इस रिलेशनशिप में बहुत ज्यादा गलत हुआ है, मैं मानती हूँ बहुत गलत हुआ है, क्योंकि आपके पार्टनर ने आपको बहुत सारे सपने दिखाए, बहुत सारे प्रॉमिसेस किए, प्यार का वादा किया, शादी का वादा किया और आपके पार्टनर अचानक से आपको डिच करके चले गए। चलिए वो चीज़ आपने देखी, आपने एक्सपीरियंस की, लेकिन आज के टाइम पर जो आपके पार्टनर के साथ हो रहा है ना, वो उनको नजर भी नहीं आ रहा। तो इस टाइम पर अगर आप ये कहें कि विक्टिम आप ही हैं सिर्फ, तो ऐसा नहीं है। इस थर्ड पार्टी ने ना आप दोनों को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा कर दिया और सबसे ज्यादा इस टाइम पर अगर विक्टिमाइज्ड कोई है तो वो आपके पार्टनर हैं। अब आप ये कहेंगे कि मैम हमारे पार्टनर ही तो इस थर्ड पार्टी को लेकर आए, नहीं, ये थर्ड पार्टी खुद आप दोनों के बीच में आकर अपनी जगह बनाकर गई है। इस थर्ड पार्टी ने अपनी जगह इस तरह से सुनिश्चित इस थर्ड पार्टी ने इस तरह से अपनी जगह बनाई है कि आपके पार्टनर आपके ऊपर चाहे एक बार डाउट कर ले, लेकिन इस थर्ड पार्टी पर डाउट नहीं करे। आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के साथ रहते हुए भी बिल्कुल अकेले हैं। आपको इस टाइम पर अपने रिलेशनशिप के रिगार्ड में जो भी फैसले बनाने की जरूरत है ना, वो इम्पार्शियल होकर बनाने की जरूरत है, मतलब ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर बनाने की जरूरत है, इंसानियत के नाते बनाने की जरूरत है। इस टाइम पर आप अपने प्यार को रिकवर करने के बारे में मत सोचिए। आपके पार्टनर के साथ ना वर्स्ट से वर्स्ट सिचुएशन ये थर्ड पार्टी क्रिएट करने वाली है। अब ये थर्ड पार्टी एक कंफर्टेबल जोन में है। आपके पार्टनर की एनर्जीज जब भी हाई होती है तो आपके पार्टनर आपकी तरफ मूव करने की कोशिश करते हैं, तब इस थर्ड पार्टी को इनसिक्योरिटी होती है, ये और उससे गंदा एक्शन लेने की कोशिश करते हैं। इस थर्ड पार्टी को अपने कर्मों से कोई लेना देना नहीं। जब ये थर्ड पार्टी इतने ज्यादा कंफर्टेबल जोन में है, अपने एक्शन का रिजल्ट इस थर्ड पार्टी को मिल रहा है, आप दोनों के बीच में गलतफहमियां खड़ी हो गई हैं, आप दोनों का सेपरेशन ये थर्ड पार्टी परमानेंटली सिक्योर कर रही है, तो ये थर्ड पार्टी आपके रिश्ते से क्यों जाएगी? मतलब अगर आप अपने पार्टनर के साथ बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल एनर्जीज में हों, आप अपने पार्टनर के साथ एक बहुत ही अच्छा रिलेशनशिप जी रहे हों, तो ये थर्ड पार्टी आप दोनों के बीच में अपनी जगह बनाने की कोशिश करे तो वो चीज़ बहुत ही इम्पॉसिबल सी होगी, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये है, आप अपने पार्टनर को कभी छोड़ने की बात नहीं करेंगे। एक्चुअली आपके रिश्ते के अंदर पहले से कुछ डिस्क्रिपेंसी की एनर्जी चल रही थी, आप दोनों का एक्सपेक्टेशन का लेवल कुछ डिफरेंट था, जहां पर इस थर्ड पार्टी ने अपनी जगह बना ली, ठीक है। अब ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को अपने आप छोड़कर नहीं जाने वाली, ठीक है। आप ये कहें कि ये थर्ड पार्टी अपने आप एलिमिनेट हो जाएगी, वो चीज़ नहीं है। इस थर्ड पार्टी ने तो एक मेजर साइकिल चैनलाइज किया है जहां पर आप दोनों की सेपरेशन परमानेंट हो जाए। और अब ना ये थर्ड पार्टी बहुत ही ज्यादा इनसिक्योर एनर्जीज में भी है, ठीक है। क्यों इनसिक्योर एनर्जीज में? जब से ना ये टेन टेन का पोर्टल खुला है, आपके पार्टनर ना बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव एनर्जीज में रहे हैं आपकी तरफ। इस थर्ड पार्टी के साथ आपके पार्टनर ने लड़ाई झगड़ा किया, इस थर्ड पार्टी के साथ आपके पार्टनर बहुत ही ज्यादा रूडली बात कर रहे थे, ठीक है। तो उसकी वजह से आपके पार्टनर जो हैं वो अपने आप में ही इस थर्ड पार्टी की ईगो को हर्ट कर रहे हैं। और ये थर्ड पार्टी एक मेजर एक्शन प्लान कर चुकी है। पास से ऑलमोस्ट नाइनटीन्थ ऑफ अगस्त से कुछ ऐसी एनर्जीज को इस थर्ड पार्टी ने चैनलाइज किया कि आप दोनों के बीच की सेपरेशन बढ़ती चली जाए। आप में से बहुत सारे लोग अपने पार्टनर के साथ नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आए, फिर दोबारा से कॉन्टैक्ट हुआ क्योंकि पोर्टल्स ओपन हो रहे थे। और आप में से तो कई लोगों ने ये सोचा कि हम ट्विन फ्लेम जर्नी में इसलिए हमारे पार्टनर इन आउट कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं था, ये पोर्टल्स की एनर्जी थी, ठीक है। अब दिवाली पर जो साइकिल ये थर्ड पार्टी कंप्लीट करने वाली है लास्ट एक्शन लेकर, उससे आप दोनों की सेपरेशन परमानेंटली हो जाएगी। जब इतने पक्के कदम इस थर्ड पार्टी ने उठा लिए हैं तो ये थर्ड पार्टी आपके रिश्ते से अपने आप क्यों जाएगी? आप ये सोच रहे हैं कि कोई ऐसा टाइम आएगा जब ईश्वर आपके लिए आकर खड़े हो जाएंगे। ईश्वर ने आपको पल पल में गाइडेंस दी है, आप ही थे जिन्होंने गाइडेंस को समझा नहीं, ठीक है। अब आप अपने इस रिश्ते को अपने हाथ से जाने देना चाहते हैं, वेट करना चाहते हैं कि ये थर्ड पार्टी कंप्लीटली आप दोनों को सेपरेट कर दे, या फिर आप अपने इस रिश्ते के लिए स्टैंड लेना चाहते हैं, चॉइस आपकी है, ठीक है। आपके पार्टनर की कोई चॉइस नहीं। ये थर्ड पार्टी इस टाइम पर अपना ईगो जो है वो बहुत हाई कर चुकी है और अब ये एक फाइनल साइकिल को अंजाम देने के लिए तैयार है। नो डाउट इस थर्ड पार्टी का कुछ बुरा कर्मा क्रिएट हो रहा है, नो डाउट इस थर्ड पार्टी के साथ आपका कोई पास्ट लाइफ कनेक्शन हो सकता है, उस कनेक्शन को ये थर्ड पार्टी न्यूट्रलाइज कर रही है। लेकिन मुझे एक बात बताइए, आप तो इस थर्ड पार्टी के कर्मा की वेट कर रहे हैं कि कब इस थर्ड पार्टी को कर्मा मिलेगा और ये थर्ड पार्टी आप दोनों के साइड रिश्ते से दूर चली जाएगी। देखिए, हो सकता है ना कि ये थर्ड पार्टी नया कर्मा क्रिएट करना शुरू कर दे। आपको पता नहीं किसने ये बात बोली है कि जो कार्मिक्स होते हैं वो अपना जो भी कर्मा होता है वो कंप्लीट करके आपकी जिंदगी से चले जाते हैं। ऐसा कभी भी नहीं होता।
ठीक है, तो आपके इस रिश्ते से ये थर्ड पार्टी मुझे जाती हुई नजर नहीं आ रही है, बल्कि आप अपने रिश्ते से यहाँ पर मुझे कंप्लीटली एलिमिनेट होते हुए नजर आ रहे हैं। ये बात बहुत ही पेनफुल है। कुछ लोग बहुत ही डिफेंसिव कमेंट्स, ऑफेंसिव कमेंट्स करेंगे। देखिए, मुझे आपके कमेंट्स से कोई लेना देना नहीं है, सच बताना मेरा फर्ज है। शुगर कोटेड रीडिंग सुननी है जहां मर्जी जाकर सुन लीजिए, बहुत सारे चैनल्स आपको मिल जाएंगे जो आपको ये बताएंगे कि इस दिवाली पर आपके पार्टनर आपको विश करने वाले हैं। आपके पार्टनर आपको कोई विश नहीं करने वाला है। इस दिवाली के बाद आपके पार्टनर, अगर आप लोग मैरिड है ना, तो डिवोर्स पेपर्स तक भेज सकते हैं आपको। और कोई थर्ड पार्टी ऐसी इन्वॉल्व है जहां पर कोई ब्लैक मैजिक का असर है, कोई स्पेल वर्क का असर है, वहां पर तो आप ये इमेजिन ही नहीं कर सकते कि आपके पार्टनर की एनर्जीज अपने आप ठीक हो जाएंगी। ये चीज पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो जो लोग ये सपना देख रहे हैं कि ये थर्ड पार्टी अपने आप एलिमिनेट होगी, प्लीज जाग जाइए। कुछ ही टाइम आपके पास बचा है। अगर रिश्ते को बचाना है बचा लीजिए, नहीं बचाना तो भी आपकी मर्जी है, वो चीज़ मैं आपको क्लियरली बता रही हूँ। बट ये थर्ड पार्टी इस टाइम पर एक एग्रेशन की एनर्जीज में है, ये थर्ड पार्टी एक इरिटेशन की एनर्जीज में, जिसकी वजह से ये थर्ड पार्टी सबसे अपना वर्स्ट एक्शन लेने में लगी हुई है। जब भी मैं किसी की एनर्जीज को सही करती हूँ, हीलिंग करती हूँ, मैं कभी भी थर्ड पार्टी की एनर्जी को नहीं छेड़ती हूँ। उसका कारण ही ये होता है कि थर्ड पार्टी के अंदर झुंझलाहट आनी शुरू हो जाएगी और वो कोई गलत से गलत एक्शन लेगी, और ये चीज़ आपके पार्टनर ने ट्रिगर कर दी है। आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से इस थर्ड पार्टी को ये फील हो रहा है कि इस थर्ड पार्टी ने इतना सब कुछ आपके पार्टनर के लिए किया और आज आपके पार्टनर ये सारी चीजें इस थर्ड पार्टी के साथ किस तरह से कर सकते हैं। मतलब जैसे वो होता है ना कि how dare you, वो वाली एनर्जी है इस थर्ड पार्टी की, ठीक है। तो ये थर्ड पार्टी आपसे आपके प्यार को छीनेगी, बाद में चाहे आपके पार्टनर को ये सबसे वर्स्ट एनर्जीज में ले जाए। आपके पार्टनर से बदला लेने के चक्कर में ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के ऊपर कुछ ऐसे तंत्र का इस्तेमाल भी कर सकती है कि आपके पार्टनर को कोई लाइलाज बीमारी लग जाए और आपके पार्टनर कभी उस चीज़ से रिकवर ना हो पाए। तो यहाँ पर ये थर्ड पार्टी अपने आप एलिमिनेट होते हुए नजर नहीं आ रही है। प्लीज अपने रिलेशनशिप को लेकर अलर्ट हो जाइए। अगर अपने पार्टनर से प्यार करते हैं तो अलर्ट हो जाइए। अगर आपको लगता है कि हमारे पार्टनर यही सब कुछ डिजर्व करते हैं तो छोड़िए, फिर तो आप ये सारी चीज़ें देखिए भी मत। फिर तो आपके पार्टनर को वर्स्ट सिचुएशन अभी कुछ टाइम में फेस करनी ही होगी। ओके, सो आइए अब हम टैरो से जानने की कोशिश करते हैं ये थर्ड पार्टी आपके रिश्ते से कब जाएगी। आइए जानते हैं टैरो से कि ये थर्ड पार्टी आपके रिश्ते से कब जाएगी। आइए टैरो से जानने की कोशिश करते हैं कि ये थर्ड पार्टी आपके रिश्ते से कब जाएगी।
आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर सिक्स ऑफ वैंड्स का कार्ड है। The next card is seven of coins का कार्ड है। The next card is king of cups का कार्ड है। The next card is king of wands का कार्ड है। The next card over here is the star का कार्ड है। The next card over here is the fool का कार्ड है। The next card over here is eight of cups का कार्ड है। The next card is ten of coins का कार्ड है। The next card is ten of cups का कार्ड है। देखिए, ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के ऊपर कुछ सोशल ऑब्लिगेशंस लगाने की कोशिश कर रही है। आपके पार्टनर को किसी ना किसी तरीके से ये थर्ड पार्टी मजबूर करेगी कि आपके पार्टनर को उसके बाद इस थर्ड पार्टी की बात माननी ही पड़ेगी, नहीं तो आपके पार्टनर की सोशल इमेज पर कोई स्टिग्मा लग सकता है। ठीक है, तो इस तरह से ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को इमोशनली ब्लैकमेल कर रही और हो सकता है कि पहले से ही ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को इस तरह से ब्लैकमेल करती आई हो। ठीक है, ये एनर्जी भी यहाँ पर नजर आ रही है। ये थर्ड पार्टी ना आपके पार्टनर के हर एक एक्शन को नाकामयाब कर रही है। आपके पार्टनर ने अभी दो तीन महीने में बहुत बार अपनी तरफ से एक्शन लेने की कोशिश की है। आपको ऐसा लगता होगा कि मैम कब कोशिश किया, हमें तो नजर ही नहीं आया। आपके पार्टनर अपने टाइप पर, आपके पार्टनर अपनी साइड से चीजों को बेस्ट करने की कोशिश सच में कर रहे थे, लेकिन इस थर्ड पार्टी को ये बात पता लग गई, इस वजह से इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर की एनर्जीज को बार-बार चेंज किया है। अब ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के साथ अपने रिश्ते की एक नई शुरुआत करने जा रही है। ये थर्ड पार्टी एक कंफर्टेबल जोन में है। इस थर्ड पार्टी का हर लालच आपके पार्टनर से पूरा हो रहा है। ये थर्ड पार्टी अब आघात करेगी आपके पार्टनर के हार्ट चक्रा पर, क्योंकि आपके पार्टनर ना हार्ट चक्रा के थ्रू आप तक वाइब्रेशन भेज रहे हैं। इस थर्ड पार्टी को नहीं पता है कि हार्ट चक्रा पर आघात किस तरह से किया जाता है, लेकिन जिस पर्सन की ये मदद ये थर्ड पार्टी लेने वाली है ना, उस पर्सन से ये थर्ड पार्टी यही कहने वाली है कि कुछ ऐसा हो कि आपके पार्टनर आपको भूल जाए, और वो चीज तभी पॉसिबल है जब आपके पार्टनर के हार्ट चक्रा पर आघात होगा। तो अब आपके पार्टनर आपसे इमोशनली डिटैच होने वाले हैं। अब यहाँ पर ये थर्ड पार्टी इमोशनल डिटैचमेंट की एनर्जीज को चैनलाइज कर रही है, आपके पार्टनर की डायरेक्शन को अपनी तरफ चैनलाइज कर रही है। आपके पार्टनर बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल होने वाले हैं। आपके पार्टनर को अपना पास्ट याद नहीं रहेगा, एक ऐसी सिचुएशन भी क्रिएट होगी। अब आप में से कुछ लोग कहेंगे मैम आप हमें डरा रही हैं, प्लीज़ डरिए मत, ये थर्ड पार्टी कोई भगवान नहीं है, बट सही वक्त पर सही एक्शन किस तरह से लेना वो ही इस थर्ड पार्टी को पता है। अपनी फेवर में सही एक्शन, मैं ये नहीं कह रही हूँ इसके कर्मा को जस्टिफाई नहीं कर रही हूँ, ये थर्ड पार्टी बहुत गलत कर्मा कर रही है, लेकिन ये थर्ड पार्टी ये बात जानती है कि जो इसे चाहिए वो किस तरह से हासिल करना है। ठीक है, आपके पार्टनर के इमोशंस आपको लेकर कंप्लीटली खत्म होने वाले हैं।
ये दिवाली के बाद ये चीज़ बिल्कुल होगी, ठीक है। और जिन लोगों को ऐसा लग रहा है ऐसा कुछ नहीं होगा, कोई बात नहीं, आप देख लीजिएगा और फिर इस वीडियो के नीचे आकर ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। आपके जो पार्टनर हैं वो पुरानी चीज़ों को let go करके आपके पास वापस आना चाहते हैं और ये बात इस थर्ड पार्टी को पता है। ये थर्ड पार्टी बार बार आपके पार्टनर की एनर्जीज को चेंज करती आई है, लेकिन अब ना आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी की बात नहीं सुन रहे हैं जब से टेन टेन पोर्टल ओपन हुआ है। अब इस थर्ड पार्टी को ये हो गया कि पास्ट में जो कर लिया सो कर लिया, अब एक फाइनल डिसीजन बनाना है। अब आपके पार्टनर को इतना मजबूर कर देना कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के साथ इमोशनली कनेक्ट होने के लिए मजबूर हो जाए। आपके पार्टनर की लाइफ से आपको कंप्लीटली बाहर निकालना। तो जो इंसान इतनी बड़ी प्लानिंग कर रहा है, जो आपके पार्टनर को हासिल करने के लिए हर लेवल से गुजर रहा है, हर लेवल पर गिर रहा है, वो इंसान आपके पार्टनर और आपकी जिंदगी से क्यों जाएगा, अपने आप क्यों जाएगा? ये थर्ड पार्टी तब एलिमिनेट होगी जब आप इस एनर्जी को कट करेंगे, जब आप अपने पार्टनर को अपनी एनर्जीज में लेकर आएंगे। आपके पार्टनर आपके साथ एक नए रिश्ते की शुरुआत करना चाहते हैं, लेकिन उनके चक्रास को ये धीरे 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 ब्लॉक करती आई है थर्ड पार्टी, और अब हार्ट चक्रा में जो बची वाइब्रेशंस है उसे भी दबाया जा रहा है। इस थर्ड पार्टी को जब तक आप इसके कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकालेंगे, ये थर्ड पार्टी एलिमिनेट नहीं होने वाली है, ये थर्ड पार्टी नहीं जाएगी, ये थर्ड पार्टी आपको आपके रिश्ते से एलिमिनेट कर देगी। वो चीज यहाँ पर क्लियरली नजर आ रही है। तो आपको अपने रिश्ते को हमेशा के लिए गंवाना है या अपने पार्टनर के साथ अपने रिश्ते को सही करना है, ये चीज आपके ऊपर निर्भर करती है। जो लोग तो सिर्फ मजे लेने आते हैं कि हाँ हमारे पार्टनर कितने दर्द से गुजर रहे हैं, आपको ये सुनकर बहुत मजा भी आया होगा, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपने रिश्ते के लिए ना तरस रहे हैं, जो ये चाहते हैं कि हमारा रिश्ता सही हो जाए। उनके लिए ये गाइडेंस है कि आप अपने रिश्ते को लेकर ना एक रीडिंग बुक कीजिए, उसमें ये जानने की कोशिश कीजिए कि अब ये थर्ड पार्टी एलिमिनेट हो सकती है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ही ये खड़ा हो गया आपके लिए कि अब ये एलिमिनेशन क्या पॉसिबल है, ठीक है। अगर आपके केस में एलिमिनेशन पॉसिबल है तो अकॉर्डिंगली आप कोई रेमेडी या फिर कोई हीलिंग का प्रोसेस गो थ्रू कर सकते हैं। अगर नहीं पॉसिबल है तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। सो, अगर आप मेरे साथ ये रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मेरे WhatsApp के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू आप ये रीडिंग बुक कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ कि आप रीडिंग मेरे साथ ही बुक कीजिए, जिस पर फेथ है उनके साथ कर लीजिए, बट अपने रिश्ते को लेकर एक्शन ले लीजिए, बाद में रोते रह जाएंगे और आपकी जो आपके पार्टनर हैं उनकी मैरिज ना किसी थर्ड पार्टी के साथ फिक्स होती हुई आप अपनी आंखों से देखेंगे। तो प्लीज़ अपने रिलेशनशिप को लेकर अलर्ट हो जाइए। अगर आप जानना चाहते हैं कि हीलिंग रिजल्ट किस तरह से देती है तो आप मेरी कम्युनिटी टैब पर जाकर चेक कर सकते हैं। और आप मुझे डायरेक्ट कॉल नहीं करेंगे, डायरेक्ट कॉल पिक कर पाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं होता। आप मुझे WhatsApp पर मैसेज कीजिए, मेल ड्रॉप कीजिए, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगी। सो, आइए अब हम जानते हैं कि यूनिवर्स डिवाइन आपको आपके रिश्ते के लिए क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। अगर आपके पार्टनर का कोई मैसेज है आपके लिए तो वो चीज़ भी हम ज़रूर चेक करेंगे। अगर आपके पार्टनर भी आपको कोई मैसेज देना चाहते हैं तो इस एनर्जी में पिक हो जाएगा। सो, आइए जानते हैं। सो, पहला कार्ड है सीक्रेट एडमायरर। देखिए, आपके पार्टनर आपको स्टॉक कर रहे हैं, ये गाइडेंस आपको यूनिवर्स की तरफ से भी मिल रही है। आपके पार्टनर आपकी लाइफ में ताक झांक करने की कोशिश कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि वो आपकी लाइफ में वापस आएँ, वो इस चीज़ से डरे हुए हैं कहीं आपके अंदर किसी और को लेकर कोई फीलिंग तो नहीं डेवलप हो गई है। The next message is romance. देखिए, डिवाइन आपको ये गाइडेंस देना चाहते हैं कि आपके पार्टनर के अंदर आज भी आपको लेकर रोमांटिक फीलिंग्स हैं। आप भी अपने पार्टनर से प्यार करते हैं, आप चाहे जितनी मर्जी कड़वी बात कर लें, लेकिन आप अपने पार्टनर से कहीं ना कहीं प्यार करते हैं, तो अपनी उस भावना को मरने मत दीजिए। दो मैसेजेस निकल कर आए हैं, look inside yourself. Divine आपसे ये कहना चाहते हैं अपने अंदर एक बार झांकने की कोशिश कीजिए। आप अपने इस रिलेशनशिप के रिगार्ड में चाहते क्या हैं खुद से जानने की कोशिश कीजिए। और आप अगर ये सोच रहे हैं कि आप इस रिश्ते को छोड़ देंगे तो ऐसा आपको क्यों फील हो रहा है, उसके बारे में भी खुद को सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन की एनर्जीज में लेकर जाइए, ठीक है। डिवाइन आपको ये गाइडेंस देना चाहते हैं कि अगर आप अपने इस रिश्ते के लिए कुछ करना चाहते हैं तो वो क्या होगा, खुद से ये सवाल पूछिए। आपका दिल आपको ये जवाब देगा कि आप अपने पार्टनर के साथ रीयूनियन की एनर्जीज में एंटर करना चाहते हैं, तो फिर उस चीज़ के लिए स्टेप लीजिए ना। रिलेशनशिप को लेट गो करने के बारे में क्यों सोच रहे हैं। आपके पार्टनर की तरफ से एक मैसेज आया है आपके लिए। आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि आज आप दोनों एक दूसरे से फिजिकली दूर हो सकते हैं, लेकिन आत्मिक तौर पर आज भी आप दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। वक्त और हालात आप दोनों को एक दूसरे से अलग नहीं कर सकते हैं। ये मैसेज आपके पार्टनर की तरफ से है आपके लिए। आपको डिवाइन ये गाइडेंस देना चाहते हैं कि इस टाइम पर सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि आप एक स्टेप पीछे लीजिए और कुछ टाइम अकेले में स्पेंड कीजिए, फिर अपना फोकस सेट कीजिए कि आप इस रिश्ते के लिए चाहते क्या हैं एंड अकॉर्डिंगली अपने रिलेशनशिप के लिए एक्शन लीजिए। डिवाइन आपको ये गाइडेंस देना चाहते हैं कि इमोशंस जो हैं वो हमारी लाइफ का बहुत ही नेसेसरी और एक नेचुरल पार्ट है, लेकिन यही इमोशंस हमारे परसेप्शन को कई बार डिस्टॉर्ट कर देते हैं। हमारी जो विजन है वो बहुत ही क्लाउडी हो जाती है और हमें क्लियरली चीज़ें नज़र नहीं आती हैं। तो इसलिए अपने क्रोध को एक साइड पे करके, अपनी रिसेंटमेंट की एनर्जीज को एक साइड पे करके आप प्लीज़ इस रिलेशनशिप के रिगार्ड में सोचने की कोशिश कीजिए। आपको फैसला लेने में भी आसानी होगी और रास्ता भी नज़र आ जाएगा। आपके इस रिलेशनशिप में अभी भी ट्रांसफॉर्मेशन पॉसिबल है, लेकिन उस ट्रांसफॉर्मेशन को आपको गो थ्रू करना पड़ेगा, नहीं तो ये ट्रांसफॉर्मेशन कभी भी नहीं हो पाएगी। सो, ये डिवाइन की गाइडेंस है आपके लिए, क्लियरली मैंने आपको एक्सप्लेन करती है। रिश्ता आपका है, आपको बचाना है नहीं बचाना है या ऐसे ही इस रिश्ते का तमाशा बनते देखना है, चॉइस आपकी है।
सो आई होप आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरे वीडियो से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे WhatsApp के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thanks for watching, see you soon.